मेरा यह यूपीएससी में सिक्स्थ अटेम्प्ट था। इस जर्नी से मैंने भी बहुत सारी वैल्यूज़ सीखी, जैसे पेशेंस, परसिवरेंस, हार्ड वर्क, ये सभी एक इस जर्नी ने मुझे सिखाया। जब भी आप डीमोटिवेटेड होते हैं, जब भी आपको लगता है कि आप फेल हो रहे हैं, जब भी आपको लगता है कि आपकी लाइफ में कुछ ऐसा लो मोमेंट आ रहा है या फिर जिन्होंने कुछ भी यहाँ फेलियर देखा, तो कभी भी उन फेलियर के सामने हार मत मानिए। इस पूरी जर्नी में ऐसा ज़रूरी नहीं कि हमें पहली ही बार में सफलता हासिल होगी। आप ऐसा सोचकर भी मत आइए। सोसाइटी में मैं मानती हूँ कि क्योंकि ये जर्नी इतनी लंबी जर्नी है और ये बहुत बार बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है सबको समझाना कि इसका रिज़ल्ट अभी एक साल के बाद आएगा, या फिर इंटरव्यू में जाने के बाद भी जब सिलेक्शन नहीं होता तो रिलेटिव्स को समझाना ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि अब हम वापस उसी पायदान पर है जहाँ हम पिछले साल थे। कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि ये तो हमने बहुत साल इस जर्नी में निकाल दिए, क्या हमने ये साल वेस्ट कर दिए। कल को आप डीमोटिवेटेड होंगे या कल को आप सोचेंगे कि आपसे ये नहीं हो रहा है, तब यही चार या पांच चीज़ें आपको मोटिवेट करेगी। मैं आज आप सभी के साथ ऐसे ही कुछ टिप्स और STRATEGY शेयर करना चाहती हूँ। नमस्कार एवरीवन, मैं NUPUR GOEL। मैंने इस साल UPSC civil services examination 2019 में ऑल इंडिया RANK-11 हासिल की है। मैं आप सभी के साथ ऐसी कुछ टिप्स और स्ट्रैटेजीज शेयर करना चाहती हूँ कि आप इस पूरी लंबी यूपीएससी जर्नी में कैसे खुद को मोटिवेट रख, मोटिवेटेड रखें। मैं शुरुआत करना चाहती हूँ अपने एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन और अ, अपनी यूपीएससी जर्नी से। मैं दिल्ली के नरेला क्षेत्र में पली बड़ी हूँ। मेरी schooling DAV centenary public school Narela से हुई। उसके बाद मैंने दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी से इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग की, जिसे पहले दिल्ली कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग भी कहा जाता था। उसके बाद मैंने मास्टर्स की है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में इग्नू से। मैं अभी इंटेलिजेंस ब्यूरो में एज एन इंटेलिजेंस ऑफिसर कार्यरत हूँ। मेरा यह यूपीएससी में सिक्स्थ अटेम्प्ट था। मैं अपने पहले अटेम्प्ट में इंटरव्यू तक पहुँची, दूसरे अटेम्प्ट में मेरा प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ, फिर तीसरे अटेम्प्ट में मैं फिर इंटरव्यू तक पहुँची, चौथे अटेम्प्ट में फिर से मेरा प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ, उसके बाद फिफ्थ अटेम्प्ट में मैं फिर से इंटरव्यू तक पहुँची, बट अनफॉर्चुनेटली मेरा फाइनल सिलेक्शन में नाम नहीं आता है। आ, ये सिक्स्थ अटेम्प्ट और मेरा फाइनल अटेम्प्ट था जहाँ पर मुझे ऑल इंडिया RANK-11 हासिल हुई। जैसा कि आप सबने देखा, ये मेरी जर्नी एक बहुत लंबी जर्नी रही। यहाँ पर जाहिर सी बात है बहुत सारे हाइज एंड लोज आए, बहुत सारे पेन, एनजाइटी, बहुत, बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स आए जहाँ पर मैं बहुत लो थी, जहाँ पर मुझे खुद को ये याद दिलाना पड़ता था कि मुझे कैसे खुद को मोटिवेटेड रखना है, जहाँ पर अ, और मैं मानती हूँ कि irrespective of the number of attempts, क्योंकि ये एग्ज़ाम साइकिल ही एक साल की है, तो I think सभी को आ, कभी ना कभी ये इन मोमेंट्स को फेस करना पड़ता है, इन मोमेंट्स को आ, देखना पड़ता है कि वो कैसे इन मोमेंट्स से निकल पाए। मैं आज आप सभी के साथ ऐसी ही कुछ टिप्स और STRATEGY शेयर करना चाहती हूँ। मुझे लगता है कि सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है वाई सिविल सर्विसेज। आप सिविल सर्विसेज की तरफ क्यों जाना चाहते हैं? आप क्यों एक आईएएस ऑफिसर या क्यों एक आईपीएस ऑफिसर या फिर क्यों एक ब्यूरोक्रेट बनना चाहते हैं? आप खुद से बैठिए, क्वेश्चन कीजिए, पता लगाइए कि ऐसी कौन सी चीज़ है जो आप करना चाहते हैं। आप यहाँ पर किसकी वजह से आने के लिए इतने उत्साहित हैं। और मैं चाहती हूँ कि आप सभी लोग इस चीज़ को किसी एक पेज पर लिख लीजिए और इसको अपने स्टडी वॉल पे लगा लीजिए, क्योंकि जब भी कल को आप डीमोटिवेटेड होंगे या कल को आप सोचेंगे कि आपसे ये नहीं हो रहा है, तब यही चार या पांच चीज़ें आपको मोटिवेट करेगी, आपको बताएंगी कि आपने एट the first place इसको क्यों शुरू किया, आप इस जर्नी में आखिर आए ही क्यों। Moving on to the second point, I think the support system plays a very big role. आपके पेरेंट्स, आपकी फैमिली, आपके फ्रेंड्स, आपके टीचर्स, आपके मेंटोर्स, अगर वो सब लोग आपके साथ हैं, वो सब लोग आपको चाहते हैं कि आप सिविल सर्वेंट बने, वो सब लोगों का गाइडेंस, सब लोगों का सपोर्ट अगर आपके साथ रहता है तो एक ये लंबी सी आर्डुअस जर्नी एक बहुत अच्छी जर्नी बन जाती है, बहुत अच्छे से कट जाती है। मुझे लगता है और मेरा ये मानना है कि सिविल सर्विसेज कभी भी एक इंडिविजुअल ड्रीम नहीं हो सकता है। ये एक ऐसा ड्रीम है जो उस सिविल सर्विसेज एस्पायरेंट के की फैमिली, उसके भाई बहन, उसके फ्रेंड्स, उसके मेंटोर्स, उसके टीचर्स, सभी लोग उसके साथ मिलकर देखते हैं। उन सभी की मेहनत इस चीज़ में जाती है। तो जब भी आपको लगे कि आपसे नहीं हो रहा है, आप ये नहीं करना चाहते हैं, तो एक बार अपनी आंखें बंद कीजिए, उन सभी लोगों को याद कीजिए कि किस किस लोगों ने आपको सपोर्ट किया, किन किन लोगों का भी सपना बन गया आपको एज अ सिविल सर्वेंट देखना। और मैं मानती हूँ कि ये एक सिर्फ एक ये छोटा सा काम करने से, सिर्फ ऐसा सोचने से कि और कितने लोगों की आशाएं आपके साथ जुड़ी है, आप फिर से मोटिवेटेड होंगे, फिर से पढ़ना शुरू करेंगे, फिर से अपनी अपने पूरा हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट देना फिर से शुरू कर देंगे।
आप आ, हमेशा इस सिविल सर्विसेज की जर्नी को ट्रस्ट कीजिए। ये एक ऐसी जर्नी है that actually makes us और transforms us into civil servants. ये जर्नी ही हमें एक सिविल सर्वेंट बनाती है। ये जर्नी हमें एक बेटर इंडिविजुअल, एक बहुत रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न, एक बहुत अवेयर इंडिविजुअल बनाती है। इस जर्नी से मैंने भी बहुत सारी वैल्यूज़ सीखी, जैसे पेशेंस, परसिवरेंस, हार्ड वर्क। ये सभी एक इस जर्नी ने मुझे सिखाया। तो अगर आप लोग भी इस जर्नी को ट्रस्ट करेंगे तो believe me, it's actually the journey which is more difficult than the destination itself. Yes, जो हमारी मंजिल है, जो मैंने पाया, वो बहुत ब्यूटीफुल है। अपने मम्मा पापा की, अपने आस पड़ोस में, अपने टीचर्स के, अपने मेंटोर्स की आँखों में अपने लिए गर्व देखना एक बहुत बहुत खुशी की बात है। बट ये जो जर्नी ने मुझे सिखाया वो भी एक बहुत बड़ा लाइफ लेसन था। मुझे सही गलत में भेद करना सिखाया, मुझे सिखाया कि हार्ड वर्क का कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। आप जब भी हार्ड वर्क करेंगे आपको रिज़ल्ट मिलता ही मिलता है। तो I think जब भी आप डीमोटिवेटेड होते हैं, जब भी आपको लगता है कि आप फेल हो रहे हैं, जब भी आपको लगता है कि आपकी लाइफ में कुछ ऐसा लो मोमेंट आ रहा है, तो सिर्फ आप ट्रस्ट कीजिए कि अब इससे नीचे और कुछ नहीं जाएगा, अब यहाँ से सिर्फ हम ऊपर जाएंगे, अब यहाँ से सिर्फ अच्छा होगा। एंड I think जब हम पूरी शिद्दत से किसी चीज़ को पाने में लग जाते हैं तो पूरी कायनात उसे हमसे मिलाने की साजिश करने लगती है। Coming to the fourth point, इस पूरी जर्नी में ऐसा ज़रूरी नहीं कि हमें पहली ही बार में सफलता हासिल होगी। आप ऐसा सोचकर भी मत आइए, ऐसा सोचकर आइए कि आप अपने आप को एक बेटर इंडिविजुअल बनाने के लिए इस जर्नी में एंटर कर रहे हैं। ऐसे ही जो भी मेरे फ्रेंड्स, जो भी आ, लोग अभी अपने लेट अटेम्प्ट्स में हैं या फिर आ, जिन्होंने कुछ भी यहाँ फेलियर देखा, तो कभी भी उन फेलियर के सामने हार मत मानिए। पिछले साल यूपीएससी के एस्से पेपर में भी एक टॉपिक था, the courage to accept and the dedication to improve are the two keys to success. माने आप खुले दिल से अपनी सारी कमियों को अपनाइए। आप मानिए कि आप यहाँ गलत थे, आपने यहाँ कुछ गलत किया, यहाँ कुछ इम्प्रूवमेंट करने का स्कोप है। फिर पूरी मेहनत कीजिए अपनी उस गलती को सुधारने के लिए, या फिर अपने उस पेपर के ऊपर काम कीजिए जहाँ आपको लगता है कि आपके अच्छे नंबर नहीं आए, और फिर देखिए कि सफलता आपको मिलेगी ही मिलेगी। हमेशा छोटी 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 चीज़ों में खुद को इम्प्रूव करते रहिए, खुद को इस तरीके से निखारते रहिए कि आप एक ना एक दिन शिखर के उस मुकाम पर पहुंच ही जाएंगे। मैं यह कहना चाहती हूँ कि ऐसा नहीं था कि आ, मैंने हार नहीं मानी या फिर आ, मुझे ऐसा नहीं लगा कि आ, मुझे हमेशा यही लगता रहा कि मैं कर जाऊंगी या मैं तो बनने के लिए ही हूँ, बल्कि ऐसे बहुत से पल मेरी प्रिपरेशन जर्नी में भी आए जहाँ पर मैंने खुद को डाउट किया, जहाँ पर मुझे लगा कि शायद मैं इस जर्नी के लिए नहीं बनी हूँ, जहाँ मुझे लगा कि मुझे अब ये छोड़ देना चाहिए, जहाँ मुझे लगा कि अब बस बहुत हो गया, अब मैं इससे ज़्यादा कुछ इम्प्रूव नहीं कर सकती हूँ। बट उस वक्त भी मैं फिर बैठी, फिर इंट्रोस्पेक्ट किया, फिर एनालाइज़ किया खुद की परफॉर्मेंस को और फिर देखा कि आ, मैंने कहाँ पर क्या-क्या गलतियाँ की है। जब मुझे उन उन गलतियों का पता चला तो फिर मैंने फिर से एक बार ट्राई करने का सोचा। मैं आप सबसे भी यही गुजारिश करती हूँ कि जब भी आपको लगे कि आप डीमोटिवेट हो रहे हैं या फिर आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, तो आप बैठिए, थोड़ा टाइम इंट्रोस्पेक्ट कीजिए, देखिए कि कहाँ गलत हो रहा है, क्यों आपको सक्सेस नहीं मिल रही है। And I am very sure कि आपको आपका अपना पाथ मिल ही जाएगा। यहाँ ये जर्नी एक इतनी ब्यूटीफुल जर्नी है कि यहाँ हर कोई अपना पाथ अलग-अलग तरीके से बनाता है। यहाँ हर एक का एक इंडिविजुअल रास्ता होता है जो खुद वो अपनी मेहनत से ही उसको तराशता है, उसको बनाता है। तो जब जब आपको लगे कि आप किसी फेलियर को फेस कर रहे हैं, तब तब आप सोचिए कि आपके रास्ते में एक रोड ब्लॉक था जो आपको पार करना है। जब जब आपका मन करे कि आपको नहीं करना है, आप नहीं कर सकते हैं, तब तब आप एक बार फिर से सोचिए कि आपने इसको क्यों शुरू किया, किन लोगों की वजह से शुरू किया और क्या अभी भी आपके पास वो चांस है कि आप उसको अ, अपनी गलतियों को सुधार सकते हैं। क्या आप सुधारने के लिए सक्षम हैं? क्या आप फिर से वो मेहनत करना चाहते हैं? अगर इन सब का आंसर येस है तो I think आप सबको वो चीज़ करनी चाहिए। कहा जाता है कि जब भी मेहनत करते हैं तो उसका फल हमेशा कुछ ना कुछ मिलता ही है। यहाँ पर मैं भगवत गीता का एक निष्काम कर्म फिलॉसफी को कोट करना चाहती हूँ कि आप बस कर्म कीजिए, आप फल की इच्छा मत रखिए। आप ये मत सोचिए कि आपका आप टॉप हंड्रेड में आएंगे या टॉप फिफ्टी में या टॉप टेन में आएंगे। रादर आप बस इस चीज़ के ऊपर काम कीजिए कि this is the only time when you are working on your own self. जब आप खुद के ऊपर काम कर रहे हैं, जब आप खुद को निखार रहे हैं, तो सिर्फ यूपीएससी की जर्नी में सिर्फ सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेयर करते हुए आप प्लीज़ हमेशा सिर्फ ये सोचकर काम कीजिए कि आप खुद को एक बेटर इंडिविजुअल बना रहे हैं, आप खुद की जीके इतनी हाई कर रहे हैं, आप खुद को एक बहुत मैच्योर इंडिविजुअल बना रहे हैं। तो अगर आप ऐसा सोच के काम करते हैं, किसी बिना किसी एक्सपेक्टेशंस के काम करते हैं, तो I think आप बहुत ज़्यादा अचीव कर लेते हैं। There is a very famous quote, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात के सिर पर परत निशान। आप अगर एक काम को निरंतर करते रहेंगे तो आपको पक्का आप उसके अंदर ना सिर्फ सफल होंगे बल्कि आप बहुत बहुत आगे जाएंगे। मैं एक बार फिर से ये बात बोलना चाहती हूँ कि आप इस चीज़ से मत घबराइए कि आप फेल हो जाएंगे। रादर आप ये सोचिए कि क्या अगर आप सफल हो गए तो क्या होगा। What if I fly, what if I jump, what if that's a leap forward. तो rather than bogging down by the fear of failure, fear of giving up, इस चीज़ का फियर अपने दिमाग में लाइए कि आप चांस होते हुए भी आप आपने गिव अप किया। क्योंकि आज और एक और चीज़, आप कभी भी हीट ऑफ the moment में अपने प्लीज़ कोई डिसीजंस मत लीजिए। आप आराम से बैठिए, सोचिए, बहुत ठंडे दिमाग से कोई भी फ़ैसला लीजिए। वो फ़ैसला लेते हुए जो भी आपका सपोर्ट सिस्टम है, जो भी आपकी फैमिली, फ्रेंड्स, आपके टीचर्स, उन सब का गाइडेंस लेते हुए आप आगे अपनी दूसरी STRATEGY बनाइए या आप अपना फाइनल डिसीजन लीजिए। कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि हमें समाज में किसी ने कुछ बोला या हमारे किसी फ्रेंड ने ही हमें कुछ बोला, हमें बोला कि ये नहीं हो सकता है या हमसे कैसे होगा। तो बहुत बार एस्पिरेंट्स के दिमाग में, मेरे दिमाग में भी बहुत बार आया कि शायद नहीं होगा। But I think at that point of time आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर रखना है अपने माइंड में कि आप ये कर सकते हैं और किसी भी बंदे के अंदर including your own self should have the right, should have the power to demean you, to demotivate you. ये आपकी अपनी जर्नी है, ये आपकी अपनी लाइफ है, ये आपके अपने डिसीजंस है। कभी किसी और को इतना हक मत दीजिए कि वो आपको आकर बताए कि आप क्या नहीं कर सकते हैं। आप उन लोगों को अपने लाइफ में लाइए जो बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड के वाले हो, जो हमेशा आपको मोटिवेट करते रहे। महाभारत में दो धनुर्धर बहुत प्रतिष्ठित धनुर्धर थे। एक का नाम अर्जुन था और दूसरे कर्ण थे। दोनों ने ही बहुत अच्छी शिक्षा हासिल की, but because of their friends They both had a different path and they both ended up differently. जहाँ कर्ण ने दुर्योधन को चुना, वहीं पर अर्जुन ने श्री कृष्ण को चुना। और आज हम सभी को पता है कि श्री कृष्ण की गाइडेंस में और श्री कृष्ण के नेतृत्व में अर्जुन कहाँ से कहाँ पहुँच गए और कर्ण इतने धर्म ज्ञाता होते हुए भी उन्होंने एक गलत पाले से युद्ध लड़ा। तो मैं यहाँ यही कहना चाहूँगी इस उदाहरण से कि आप लोग भी प्लीज़ हमेशा सिर्फ उन्हीं लोगों को अपनी लाइफ में एंट्री दीजिए जो लोग बहुत बहुत पॉजिटिव हो, जो लोग आपको हमेशा एक अच्छी राह पर रखे, हमेशा आपको सही मार्ग दिखाए, हमेशा आपकी कैपेबिलिटीज़ में विश्वास रखे। सोसाइटी में मैं मानती हूँ कि क्योंकि ये जर्नी इतनी लंबी जर्नी है और ये बहुत बार बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है सबको समझाना कि इसका रिज़ल्ट अभी एक साल के बाद आएगा या फिर इंटरव्यू में जाने के बाद भी जब सिलेक्शन नहीं होता तो रिलेटिव्स को समझाना ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि अब हम वापस उसी पायदान पर है जहाँ हम पिछले साल थे। कभी-कभी ऐसा भी लगता है कि ये तो हमने बहुत साल इस जर्नी में निकाल दिए, क्या हमने ये साल वेस्ट कर दिए? तो I think ऐसा कोई भी ख्याल आप अपने मन में मत लाइए कि ये चीज़ वेस्ट हो गई है या ये चीज़ कुछ काम की नहीं है, क्योंकि after a period of time you will realise कि आपने इस जर्नी से बहुत कुछ सीखा होगा। तो मेरी आप सबसे यही गुजारिश रहेगी कि trust the whole journey, trust the whole process. अगर आप सक्सीड कर जाते हैं तो, तो भी बहुत अच्छा, और अगर आप फेल करते हैं तो भी ये जर्नी आपको इतना सब कुछ दे चुकी होती है कि आप ज़िंदगी में कहीं ना कहीं किसी और पड़ाव पे बहुत अच्छा कुछ करते हैं। मैं मानती हूँ कि सिविल सर्विसेज एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है to serve the nation, but it is only one of the platforms. हमारे पास और भी बहुत सारे रास्ते हैं जो जिससे हम अपने उन ड्रीम्स को फुलफ़िल कर पाए, सोसाइटी को सर्व कर पाए। And I think to being associated with the civil services journey, to be preparing for such an exam, हमें अपने उन बाकी ड्रीम्स को पूरा करने के लिए बहुत मोटिवेशन uh, और बहुत नॉलेज मिल जाती है। सपोर्ट सिस्टम के साथ साथ आपका जो डेली रूटीन है, जो आप डेली बेसिस पर जो भी हॉबीज़ परस्यू कर रहे हैं या फिर जो भी आप छोटे-छोटे खुद को टारगेट्स दे रहे हैं, उनका भी एक बहुत बड़ा रोल होता है इस जर्नी में आपको मोटिवेटेड रखने का। For example, I use to set डेली टारगेट्स, मैं हर दिन के हिसाब से अपने टारगेट सेट करती थी कि मैं आज इस दिन में इतना सिलेबस पूरा करूँगी। दिन के साथ साथ मेरे साप्ताहिक टारगेट्स भी होते थे और उसी के साथ साथ एक दिन में घंटे के हिसाब से भी मैं टारगेट्स देती थी। जब भी मैं उन टारगेट्स को अचीव करती थी तो there used to be very small incentives which I used to give myself. बहुत छोटे छोटे तरीके से खुद को ही इनाम देती थी। I think ये एक चीज़ भी बहुत हेल्प करती है। जब आप छोटे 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 टारगेट्स रखते हैं अपने लिए और उनको अचीव करते हैं तो वो जो अचीवमेंट वाली फीलिंग है वो आपको और ज़्यादा मेहनत करने के लिए प्रोत्साहित करती है। आपको जो भी पसंद है आप वो चीज़ कीजिए। ऐसा नहीं है कि आप यूपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपकी बाकी लाइफ ख़त्म हो जाती है। आप, आपको जो भी पसंद है करना आप वो कीजिए। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आपको कभी शॉपिंग के लिए जाना है, कभी आपको फ़िल्म देखने जाना है, कभी आपको फ्रेंड्स के साथ बाहर जाना है, तो आप अपना टारगेट सेट कर लीजिए कि मुझे आज इतने घंटे पढ़ना है, मुझे आज ये सब सिलेबस अपना कंप्लीट करना है, उसके बाद ही मैं जाऊंगा या उसके बाद ही मैं जाऊंगी। ऐसा करने से आप ना तो ना सिर्फ वो टारगेट जल्दी कंप्लीट करेंगे, बल्कि जब आप वो कुछ अलग काम कर रहे होंगे which is not associated with UPSC, आपको कोई गिल्ट फैक्टर भी नहीं होगा। और आप जब भी अपने टारगेट्स अचीव करते हैं तो believe me it is the best motivator for anyone to keep giving that hundred one twenty percent. मेरी यहाँ आपसे एक और भी दरख्वास्त रहेगी कि प्लीज़ ऐसे वेग टारगेट्स मत सेट कीजिए कि आज मैं एक दिन में पूरी लक्ष्मीकांत कर लूँगा या फिर मैं आज एक दिन में पूरी स्पेक्ट्रम की बुक कर लूँगा। आप हमेशा उसके चैप्टर्स, उसके पेजेस, उसके कुछ चुनिंदा टॉपिक्स स्पेसिफाई कीजिए और वैसे आगे बढ़िए। It's usually said that when you are not planning you are actually planning for failure. अगर आप खुद को एक प्लान प्लान्ड तरीके से आगे नहीं बढ़ा रहे हैं तो आप एक्चुअली असफलता की ओर जा रहे हैं। यहाँ पर बहुत छोटे छोटे इंक्रीमेंटल ग्रोथ की हमें ज़रूरत है। हमें कोई एक, एक या दो दिन में बिग बैंग रिफॉर्म नहीं करना है। तो पूरी जर्नी में जब भी आप तैयारी शुरू करें, छोटे छोटे टारगेट सेट कीजिए, थोड़े बहुत छोटे छोटे तरीक़ों से खुद पर काम कीजिए, खुद को बीच बीच में बहुत बार शाबाशी देते रहिए। वो सब काम कीजिए जहाँ पर आप खुश है, जहाँ पर आप खुद के सबसे ज़्यादा करीब है। बहुत सारे लोग जब यूपीएससी की जर्नी शुरू करते हैं या जब वो इस जर्नी में होते हैं, they stop exercising, they stop meditating, but believe me, When you are physically fit, you are mentally fit. जब भी आप फिज़िकली सबसे ज़्यादा फिट होते हैं तब आप मेंटली बहुत एफिशिएंटली काम कर पाते हैं। तो I think these are some of the pointers that I wanted to give for keeping oneself motivated during the whole journey. मैं लास्ट में बस यही चीज़ बोलना चाहती हूँ, धीरे धीरे रे मना, धीरे धीरे सब होए, माली सींचे सो घड़ा, ऋतु आए फल होए। आप अपना काम करते रहिए, जब जिस चीज़ का टाइम आएगा वो चीज़ तब वहाँ हो जाएगी। And believe me, in spite of all the failures, all the anxiety, all the pain and all the highs and lows, everything that happens, it happens for a reason and it is totally worth it. Last में जब सिलेक्शन होता है तब ऐसा लगता है कि वो जो पूरा का पूरा पज़ल था हमारी आँखों के सामने वो एकदम से फिट इन हो गया है। आ, हर एक चीज़ का सेंस समझ में आने लगता है कि ऐसी चीज़ वहाँ क्यों हुई, क्यों हमें वहाँ दुख हुआ, क्यों हमें वहाँ हमने वहाँ चोट खाई, वो सब चीज़ें एकदम से फिट इन हो जाती है। तो प्लीज़ आप खुद को ये मौका दीजिए, खुद काम करते रहिए, खुद इतनी मेहनत कीजिए कि आपसे ज़्यादा मेहनत करने वाला एटलीस्ट आपको ना पता हो। आ, मैं लास्ट में बस यही कहना चाहती हूँ, ड्रीम योर बिगेस्ट। आप जितना बड़ा ड्रीम देखना चाहते हैं आप उतना बड़ा देखिए। वर्क योर हार्डेस्ट. आप जितनी मेहनत कर सकते हैं, जितनी मेहनत आप सपनों में सोच कर सोच सकते हैं कि आप कर सकते हैं, आप उतनी मेहनत कीजिए। कहीं पर अगर हंड्रेड परसेंट देना है तो आप वहाँ one twenty, one thirty percent देने का ट्राई कीजिए और बी यू आर ग्रेटेस्ट. आप बहुत जल्द ही आप सभी को सफलता हासिल होगी। यहाँ यूपीएससी की जर्नी क्योंकि एक लंबी जर्नी है, क्योंकि बहुत सारे हाइज एंड लोज देखने को मिलते हैं, and specially the ones who who fail to make it to the final list in the end. मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स जिनका इस साल, जिनका पहले सालों में नहीं हुआ, uh, जो कहीं ना कहीं चूक गए, आप प्लीज़ बैठिए फिर से, आप फिर से एनालाइज कीजिए कि कहाँ क्या प्रॉब्लम रही होगी और अपनी उसी वीकनेस के ऊपर काम कीजिए। तो मैं इन्हीं सभी शब्दों के साथ अपनी वाणी को यहाँ विराम देना चाहती हूँ। नमस्कार।